Hello friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने IQZ9 Lite Android मॉइल फोन में आप अपने मुबल फोन में वाइफाई के पासवर्ट को कैसे देख सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए वीडियो को इस्टार्ट करते हैं देखे इसके लिए आपको सबसे पहले मुबाइल फोन का कुईट पैनल ओपन करना है उपर से नीचे स्वाइप करेंगे तो पैनल आता है इसमें आपको जो वाइफाई का आइकन है इसे उंगली से दबाके रखना है तो यह पेज आएगा इसमें सबसे नीचे आपको मोर वाइफाई सेटिंग का यह उप्शन सेलेक्ट कर लेना है अब देखें आपका यह वाइफाई का पैज फुल पैज में ओपन हो जाता है अब देखें जो यह वाइफाई connected होता ना इस तरीक से आपके फोन में तो connected वाइफाई के सामने सेटिंग का जो आयकन है इसे सेलेक्ट करना है अब यह page आएगा इसमें देखिए share का यह option होता share पर select कर लेना है तो यह आपको अपने phone का screen lock डाल देना जो भी है तो देखिए सबसे नीचे आपको यह wifi का password यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देता है तो इस तरी के से आप अपने phone में wifi के password को देख सकते हैं